भुलू शिरी प्रामनात प्यारी कीजे, सत्गुरु महाराजी कीजे, पन्ना धामी कीजे, सब सुन्दर साथी कीजे, पड़ामजी सुन्दर साथ जी, आप सभी सुन्दर साथ जी के धाम हेरते में मिनाजे, शिराज शामजी के चर्णों में शाश्रा परमन संदसाजी आप शिराजी शामा जी की मेर सी शिर प्रक्रमा करंद को उन एक एक चरन को एक एक चपई की शोभा को दिल में बसाने का प्रयास करने हैं सत्पुर माराश्ची जी की ठीका से आज बढ़ना है चपई नमबर 121 से सेज्य आईश जुबल की शोर तब दिल हुआ दो पहर सैया बैठी जुद जुद टोले करी रहस बाती दिल खोले करी रहस बाती दिल खोले तेत कई विद रस उप जावे कई विलास मंगल मिलगावे कई हसस ताली देवे यू कई विद आनन लेवे वह वन्मे श्यराजी से राजी के कई प्रकार के मंगल गीतों का connection करके अनन विलास करती है को सख्या ताली की दुणी से आनन का अन्पाव करती है राज हो के उन लेला के उप्रान शिराज शामाजी नीलो ना पीलो मंदिर में आई सक सिच्च पर विराजमान होते हैं और वहाँ विश्राव करते हैं और सखिया धनी चर्णों से लाग कर सिजदा करके बनों में जाती हैं टोले टोले और वहाँ पे अपनी सब बातें और लेला फिरा दिल खोल के बाते करती है धने की तो उसी करसंग में आगे कि तित कई विद्रस उपचावे कई विलास मंगल में लगावे अब कोई रंगमेल के शज्जों पर कोई साथवे आजवे भूम में कोई चानवी पर कोई सकी साथवन में कोई वटवीपल की चोकी में कोई फूल बाग में लालचब उत्रे पर ताडवन में जोड़े जोड़े सख्यां बैठी है तो उनमें से कुछ सख्यां तो धनी की गुनों का गायन करके मंगल गीत का के आनग कर रही है कोई सकी मंगल गीत का रही है काइन कर रही है कोई सकी ताली देकर ताल सी ताल जैसे मिलाते है पई बैठर छज्जो जाए, बैठर अंग सो अंग मिलाए मुख वानी सो ये दुख जावे एक दुझे को प्रेम बढ़ाए कुछ सखिया रंग महल के गोम तर गोम जो छज्जे आए है उन छज्जो पर आपस भी छट पर बैठ जाती है बिल्कुल एक रूपों का सट पर बैठ जाती है कुछ सखिया अपने मुखार बिन सम मदुर्वानी प्रगट करके प्रस्टर प्रेम बढ़ाती है कई बैठर छज्जो जाए, बैठे अंग सो अंग मिलाए कई सखिया शेरंग महल के भूम दर भूम जो 33 साथ के छज्जे आए हैं उन छज्जो पर जाकर बैठ जाती है जरोखों में जाकर बैठ जाती है जहां भी बैठना हो वहां पर सिंगासन कोजिया हाजर होते है एक रूप मुकर बैठी सखिया और धनी की गुनों का गायर करती हुई मिथी मिथी आवाज में उगीत गुन बनाना मुकवानी सु हेत उपचावे सुन्दर गीतों का गायर करकी आपस में एक तूजे के प्रति प्यार भी बढ़ाती है एक तूजे सु प्रेम बढ़ावे रस अनेक बातन लेवे सु सु में कहों न जाए या मुक सरूप शोभार जो सुन्दरता बस्तर गोखन तेच और धरता इस प्रकार सक्खियां विभील प्रकार की बाते करके सुप कानभाव करती है जिसका वर्णन इन मुक्सी नहीं हो सकता सभी सक्खियों की सुन्दरता उनका सरूप अनोका है उनके वस्ता गोशन तेज और प्रकार से भड़त हो रहे एक सुन्दर लिला का वर्णन करते हुए शिराश शामा जी नीलो न तीलो मंदिर में उन सुख सिज्जा पर मेराजे है शिराश शामा जी विश्राम की लिला में आपस में उनकी वो मीठी मीठी बाते और इधर सख्या कोई छचो पे कोई चामनी पे कोई साथ में आठी हों कोई वनों में जोड़े जोड़े बैठ रही है गाइन कर रही है मीठी मीठी पिया की गीत गाके पिया संचो बाते हुई है एक तुझे को बता रही है एक तुझे को सुख दे रही है धनी की बाते दिल खोल कर रही है कोई ताली बजा रही है तो किसी का आंग प्रतंग नतन करता है कोई उन मीठी मीठी बातों संग धनी के सरोग को चित में लिए हिंडोनों को जोल रही है कोई रंग मेल की चाननी पर विहार कर रही है तो रस अनेक बातन लेवे सो सो में कयों न जाए या मो सरूप शोबा जो सुन्दरता बसकर गुखन तीजो धरता सक्यू की सुन्दरता उनकी शोबा उनका तीज मदुर गीतों का गाइन कर रही है अपनी भखाव फंग्लों से उन गुनों को दर्शा भी रही है उनकी शिंगार का गरवर्णन कर रही है कि धनी ने आज कितनी प्यारी जांजरी पहनी है तो वो जांजरी उन गीतों से सामने प्रस्तोत होती है कई बैठत मिलावे आए बैठे अंग सो अंग लगाए सुख एक दूजी को प्चावे मुखवानी सो प्रीद पढ़ावे कई सखिया परस्त पर मिलके समूं में बैठ रही है बैठे अंग सो अंग लगाए परस्त पर सट कर बैठती है सुख एक दूजी को प्चावे एक दूसरी को सुख प्रदान करती है मुक्वानी सुख पीत परावे अपनी मदुरवानी से सुखों की अभिम्रती करती है बराबर इन सब शपईयों में मदुर गीतों का गायन तो आई राए कि सख्या जब आपस में बात करती है तो किती अदा से धनी की वो बात को मीठी मीठी स्वरों में गा कर अदा से पेश परती है और एक दूजी में परस पर प्रेत बढ़ाती है अपना सुख एक सखी का सुख समी सख्यों का सुख हास मिनोर ऐसा करें सुख प्रेम अधिक अंग धरे यो सुख मिनो मिने लेवे सकी एक दूजी को देवे परस्पर ऐसा हास मिरोद करती हैं कि उनके अंध प्रतंग में सुख की अभिवर्द्धी हो जाती है यूँ सुख मिलो मिले ले ले, सखी एक तूजी को देगी परस्पर सुख लेती हैं एक तूजी को देती है कई बैठर चाय हिंडो ले, अनिक करत कलो ले कई बैठा चाय पलंगे बाता कर मिलो मिलनंगी कुछ सखिया हिंडोलों में बैठके अनेक प्रकाड की खेडाई करती है कुछ सखिया पलंगों पे बैठके विबिन प्रकाड की दस भरी प्रेम बात्राई करती है कोई सखी ताडवन में, कोई बड़ पीपल की चोकी में उन अतिस सुन्दर हिंडोलों में छूलना पहले तो वो मदुर समा बड़ पीपल की चोकी में है, ताडवन में है तली नहरे चल रहे हैं, चैबच्ची उठ रहे हैं, बनों का सुबंदिश समा और उनके हिर्दे में पिया का सरूप समाया हुआ, उनहीं की बाते करते हुए उन जूलों में छोलना और उन यादों के माहें तो धनी भी प्रतक्ष होते हुए बड़वन के जूलों की अपनी अलग शोभा, जमीन सी एक हो मुचाई पर छोलना और तलिप पशुपक्षी भी धनी का बुनगान करते हुए और धनी की लेलाएं प्रतक्ष होते हुए और कभी शी रंग महल की मंदिरों में उस सुन्दा सुख सेज्या जो नूल की हैं वहां बैठ के बाते करना उस सुख सेज्या पर बैठ की बात करने का सुख और दिल में कहीं न कहीं ये भाववी की पिया भी तो नेलो पिलो मंदिर में सुख सेज्या पर बिराज़े हैं उसी अदा से सुख सेज्या पर बिराज़ मानों की मीठी मीठी बाते करने एक दुजे की सरूप में धनी को देखना शामा वरानी के दर्शन करना कई बैठर जाए पलंगे बाता करे मिनो मिने रंगी यू अनेक विद्धे सुख नित पिया जी को सदा उपचल सब सहिया पहद बीचल टोले तीसी गूम आवे चल यू अनेक विद्धे सुख नित अनेक प्रकार के सुख यहां नित्ते पिया जी की अनेक बाते करके पिया जी को सदा उपचल एक दोसी की सखी के आनन में यहां नित्ते पिया जी की अनेक प्रकार की बाते करके एक दूसी सकी की आत्वा में आनंग की अन्गूति होती है यू अनेक विते सुख नित पिया जी को सदा उपचल जब सहिया पोवार पीच चल, तोले तीसी फून आवे चल सब सक्या चोथे पहर में समू में तीसी फून में आती है एक साथ तीजी गून की परशाल में आती है अनेक प्रकार के सुख देखे कोई छज्जों पे बैठी बाते कर रही है सामने वनों के नजाने लेते हुए कोई चान्नी पर विहार करते हुए कोई साथ वनों में दूर तक जम्नजी तक निकल जानू कोई बट पीपल की चोकी में हिंदू लेखा रही है कोई तार वन में, कोई बड़ वन में फूल बाग में सुन्दर सुन्दर फूल चुनते हुए धनी की माला उनका शिंगार बनाते हुए आपस में धनी की मिठी-मिठी बाते करना अनेक प्रकार के सुक लेकर एक साथ तीजी फून की परशाल में आते हैं चोके बहने मंदिर आया सैया जब मंदिर आया सैया जब कुले δ्वार दर्शन पाए सब तब आये सबे सुक पाज शामाजी बैठी संगलाब जब सब सखियां तीसी भोन में आती हैं, तब वहां मंदिरों की द्वार खुल जाते हैं, क्योंकि जाली खूलने से मंदिरों की स्थान पर देलानों का रोप हो जाता है। तब इन देलानों में सुखपाल आ जाते हैं और शिराजी और शामाजी और सकीगर सुखपालों में बैठ जाते हैं इन चपाई में दो लीलाओं का वर्णा यह सतुर मराश्री जी के परदर्शन से देखते हैं तीजी भूम का सुन्दर द्रिश्ट है अब राजी इन नीलो ना पिलो मंदिर में सुक्सेजा पर विराजे है छोथे पहर में लगबग तीन बजे के आज़ पर छोथे पहर में जब सब सखिया यहां तीजी भूम की परशाल में बढ़ाती है एक साथ सब एक साथ आती है तो उन समेख खुले द्वार उन समेख ये जो तीन मंदिर आये हैं इनकी जो जालियां हैं सब हड़ जाती है सफी भीत्रे दिवाल रह जाती है तो यहां पर अब तीन मंदिर का खुला स्थान हो गया एक मंदिर की देलान, दो मंदिर की ये परशाल ये तीन मंदिर की जबे एक रस एक रूप होगे अब इन स्थान में दो मंदिर की परशाल चोड़ी जिसकी फूर किनार पर ये थंब आए हैं बड़ी-बड़ी महराबे इंचरोखा जिसको कहा गया भीतर अपने को एक मंदिर की चोड़ी दस मंदिर की दहला नजर आ रही है यहाँ पर सिर्थ थंबू की हार है नहीं तो एक रस ये खुली जगे हो गई अब यहाँ पर सब सक्खिया आई दरवज्जे खुल गए तो राश्चामची यहाँ पर सुख सेज़ा पर विराजी है तो एक सास सभी सक्खिय गण को धनी के दर्शन होते हुए उसके लिए अपने को यह आवश्चिकता नहीं पड़ेगी कि इन दरवज्जों से हम भीतन जाएं इन परशाल में आते ही जो दहलान है हो उनकी जालियां हटके पुली दहलान की रूप में आ जाएगे और धनी के पर दक्ष दर्शन सब को हो जाएगी फिर इसके बाद धनी का शिंगार सख्या कराएंगी वणों से जो हुलु के शिंगार लेकर आई हैं धनी को पहणाईगी भुजिन की जो सामागरी लेके आई है फलो को जो समार की लेके आई है धने को रखवाएंगी और उसके बाद वनों में चलना है तो अब इस तीसी भूंग की परशाल में आकर यहाँ पर सुप़ा लगते हैं एक बार दुबारा पढ़ते हैं माचा बैट मंदिर आया सहिया जब खुले द्वार दर्शन पाए सब तबे आये सबे सुप़ाज शामाजी बैटे संगलाज जब सब सखिया तीसी भूंग में आती हैं तब वहां मंदिरों के द्वार खुल जाते हैं दाएबाई जो तीन तिन मंदिर हैं वो द्वार खुल गए क्योंकि जाले खुलने से मंदिरों की स्थान पर देलानों का रूप हो जाता है अब सब सखियों को एक साथ धनी के दर्शन होते हैं यूगल पिया कि वो प्यारी सी चब सुपसीजिया पर शिराज चामाजी विराजे हैं उन सुन्दल चबी को दिल में लेवे कि शिराज चामाजी संग संग बैठिंग में वो प्यारी अदासे उनकी चर्णों का संपून देदार उनकी चरंतली उनकी जांजरी उनकरी का भी कटला संपून देदार होता हुआ धनी की चर्णों लागना और धनी को शामाजी को शिंगार सजाना क्योंकि अब वनों में जाना है वनफल अरभवाना और अब जब चलना है वनों में तो सुखपाल अपनी भूमिका से उतर कर तीजी भूम की परशाल से आके लगते हुए और माराशी जी कहा रहे हैं तब इन देलानों में सुखपाल आ जाते हैं कि कुछ सुखपाल उन तीजी भूम की परशाल पर भी जैसे उतरते हुए तब शीराजी, शामाजी और सकीरन सुखपालों में बैठ जाते हैं यहाँ पर एक और प्यारी लिला का वर्णन मन्मुहर रसनन सागर में भी है कि यह तीजी भूम की परशाल और घेर कर जो यह मंदिरों की जरोके आए हैं सब एक लिवल में आये हैं 204 हाथ की उचाईपर यानि तीसी भूमिका की जमीन से तीन हाथ की उचाईपर तो वो परणन करते हैं कि जो सुखपाल खड़े होते हैं पूरा कुलाई में पुरे रंग मेल को घेर के सुखपाल खड़े हैं 5.990 मंदिर होए 5.990 चरोके होए उन 5.990 चरोकों के ठीक सन्मुक सुखपाल और दस सुखपाल इन तीजी भूम की परशाल के सन्मुक अब उन समय इन परचाल के कठेड़े खुल जाएंगे दो-दो सखी एक-एक सुखपाल में विराजेगी और जिन सुखपाल के सखीगन आके सखियां के विराज गई वो सुखपाल यहां से आगे बढ़ेगा चानली चोप में या इन वनों के उपर आके ठैरता हुआ अब एक-एक सुखपाल आगे बढ़ता हुआ सखियों को लेकर और एक-एक सुखपाल यहां से आगे बढ़ते हुए ऐसे एक-एक करके दस मंदिर की इन परशाल के सामने तीज़पों की परशाल के सामने एक-एक सुखपाल आते हुए, सख्या विराज्ती हुई और मनों के उचाती हुई तो उन समे रंग महल का नजारा देखे पूरा खेर कर उनको सुखपाल, कितनी प्यारी शोभा और बराबर एक उचाई में उन जरुकों की उचाई में उन तीजी भूम परशाल की उचाई में एक साथ कैसे एक सम रूप कितनी सुखपा और एक-एक सुखपाल के उपर नीचे आगे पीचे कई खोब खुशालिया जब रूप की पुतले अनरितन करती हुई तो सुखपा दोडोडोड सईया सब सन मिल बैठ करे कई न सुखपाल चलावे मन जो चाहिए जैसा चे एक-एक सुखपाल में दो-दो सख्या बैठ जाती है और प्रस पर अप्रेम लिला की बाते करती है जिनकी जैसी इच्छ होती है उसी स्थान पर सुखपालों को ले जाती है अपनी दिल की चाहना अंसार सुखपालों को चलाना उपर नीचे आगे पीछे अब कोई सकी जाती है कि मुझे तो धनी की बिल्कुँ साथ जैना है तो सुखपाल बिल्कुँ धनी की सन मुख कोई आगे कोई पीछे हर किसी की चहाना की धनी सामने नजर आए तू जैसा सखी जाती है वैसे सुख़ा चलते हैं उसकी दिल की चहाना अनुसार या जमना जी या तलाबे आई खिले जो मन भावे श्राज शामा जी के देरे सुख़ा उतारे सब नेरे नेड़े यानि पंजाबी में बोला जाता नेड़े नज़्दी शी जमना जी पोशको सर्ताल पर सब अपने इच्छांसा खेलती है जहाँ पर शीरा जी शामा जी अपना सुख़ाल उतारते हैं सखिया भी पास में ही अपने विमानों को उतारते हैं कभी तु जम्नजी में आना जम्नजी की वो प्यारी शोपा जललोस ब छूटर दियो रियां पाल पर बढ़ो वण के बिक एक इक बिक की शोपा नगोमा पर केल पूल बाट पूल की शोपा तु कभी जम्नजी में और कभी भुश कोसर की ऊन सुनदर समाने सुख्वाल उतरते हुए अब राजी का सुख्वाल माल लीजी पाल पर उतरा पोश्वोसर की चोर सुख्वाल पर तो बाकि सब सक्षियों के सुख्वाल भी शिराजी के सुख्वाल के नदी की उतरते हुए शिराज शामा जी सुख्वाल से उतर रहे है सब सक्षिया भी सुपासरता रहे हैं तो प्यारी से चब उतरती समे कैसे एक सक्षी की चड़नों का दीदार राज्शामजी की चड़नों का दीदार और जब उन पाल पर उनकी कदम धरते हैं तो आभुशन भी कैसे मधूर आवाज में गाइन पर उतते हैं पुशी सिब चहे कुड़ते हैं कि प्रिश्चुमदर अभुश्णों की उस वकद आवाज पशु पक्षी कैसे उमरते हैं पिया पिया तुही तुही का बनगार जमना जल हो, हुच को सर्था दालो उनकी जल की उची उची लहरे भी अपनी प्रसंता बेस करती हैं वनों की डालिया जहुंते हुए, हिंडोले जहुंते हुए, अंग प्रतंग में नरतन जैसे होता या जमना जी या तलाबे आई खेले जो मन भावे, शिराज शामा जी की देरे सुपार उतारे सब नेले शिर्जमना जी हूँ, पोश को सर्टाल हूँ, सब सक्खिया अपनी इच्छानुसार खेलती हैं जहां शिराजी शामा जी अपना विमान उतारते हैं, सक्खिया भी उनकी पास ही अपने विमानों को उतारती हैं जुथ जुदे जुदे बन खेले, खेल नए नए रग रेले, तब लग खेली साथ सब दिन घड़ी दोई पिशला जब, सखिया समू बनाकर बन में खेलती हैं, नए नए खेल करके आनत प्राप करती हैं, चोथे पहर में जब दो घड़ी शीश रह जाती हैं, तब तक वह खे जल में हैं तो कभी चोरस पाल पर, कभी धलक पी पाल पर, जहां दिल चाया, कभी वनों में, कभी जल में, अब जग चोथे पहर में दो घड़ी शीश रह गई, सहिया मिलकर पियू पासे आवें, जीलने की बात चलावें, शिराज शामा जी उठकर उतारे हैं बसकर, तब स सखिया शिराजी के पास आती हैं, जन कीड़ा के लिए कहती हैं, शिराज शामा जी उठकर, जन कीड़ा के वास्ती वस्तर धारन करते हैं, अब जीलना कर रहें, तो उसकी लिए पूरा अर्श में लावा प्रस्तोत होता हुआ, जीलन के वस्तर धारन करते हैं, पहनी वस्तर 500 जीलन, राज शामाजी, सैया सबाद, इत एक घड़ी लो जीले, जब कीडा के वह खेले, शी राज शामाजी ने जीलन के वस्तरदारन के ले, और एक घड़ी तक अनीख प्रकार की जन केडाई करें। को जालना, कभी राजी जल की कहराईयों में जा रही है, शामाजी को भी अपने संखीस्ते हुई। तो उन समेट धनी की वो प्यारी लीला है, कभी छिटक के दोल खड़े हो जाना, कभी जल की गहराईयों में चले जाना, और इन लीला के समी जुगल रास्नाराजियों को डुप या लाल के लाम से सुभॉदित करते हैं, कि मेरे डुप या लाल, जैसे डुप के लगा ली जल में, वो प्यारी सी लीला, चारो और जमना जल की वो बूंदियां बेखरते ही, और एक-एक बूंदी में शिराश्यमजी, और सक्यों का प्रतिबिन जल में लाता हुआ, शिराश्यमजी का शिगार, वो भीगे-भीगे, वो प्यारा सा सरूक्षी राश्यमजी का बागी दिन रहो घड़ी एक तामी शिंगार किये विवेग, वो संज्या को अफसर राश्यमजी बैटी शिंगार कर, अब एक घड़ी दिन शिश नहीं गया, अब उस में विवेग कोड़क शिंगार किया, अब ये संद्य का समय हो गया, शिराश्यमजी शिंगार करके बैट जाते ही, कभी पाल पर जमना जी की, कभी जल रोस पर, कभी शूतक देऊरे ही, शिराश्यमजी को सक्या दिल की जाना सरूप, जैसा सक्की चाहती है, पिया उनी सरूप में सामने हते ही, शिंगार सच की पिया सिंगासन पर विराजमान होते हैं, मिनो मिने शिंगार करावे एक दूजी के आवे, मिनो मिने शिंगार करावे एक दूजी के आगे थावे, उच्छ रगतिया आवे आगे, राजश्यमाजी के पाउ लागे, सक्या भी एक दूजी को शिंगार करा रहे हैं, एक दूसी की वेड़ी को संभाल वेड़ी है आप उशन पहना रही है और शिंगार करके एक दूजी से आगे दोटती हुई कि पहले मुझे धने के पास जाना है आती है बड़ी ओमंग लिए उचलती हुई राश्यामजी की चर्णों में परणाव करती है पाउं लाके पीछियां फिरे खेल चित चाहया दियुकरे कई रंग फूले फूल बास लेट नएने वन के रिराज सखिया शिराश्यामजी के चर्णों में सिस्दा करके पीछे लोटती है अपने इच्छा नुसाद बड़ी क्रिराए करती है प्रेम में चारों और खिले हुए पूलों की सुगंदी आ रही है और धाम के नूरी वनों में सखिया विबिन प्रतार से खेल खेल कर आनन की अन्भूती कर नहीं कितना सुंदर समा संज्या के समय वनों में उन से उठती है एक-एक बन जो लगों की तरह जिल मिला रहा है उनकी रोश्णी जब आपस में टकरा रही है और उनमें धाम के नूरी सुरूप अति सुन्दर सुरूप सक्षियों के दमन करते है शशे वन याही जोते सब तत्व रेजा है परेखेल अति उच्छन तामे कभू पभू पियाजी के संग वहां की वन बगीची चंद्रमा की भाती कन-कन में प्रकाशित हो रहे हैं वहां की एक-एक प्रिक्ष, एक-एक पत्ती, एक-एक फूल कैसी प्रकाशित हो रहा है फूल से फूल की तरंक कराती कोई, पत्ती से पत्ती की, तनी से तनी की और देती से उटता नोड, और उनमें खेलते धाम के नोड़ी सरू सख्सक्या बढ़े उसा से उनमें खेल रही हैं और कभी-कभी तो शिरा शामजी भी समय में होते हैं। इतने कई विद मेवा आरोगे, वन ही उलेवे विपोगे, इतने तो विलास विशाल पीछे आये बैकी सुखार। और सुकलकश के देलों में यही पर वन फल मेवे आरोगना, बड़े प्यार से धनी को अरगवाना, बड़े हीत की संग उन समय प्या के लिधी छबी। बन ही कुले विपोगे, इतने तो विलास विशाल पीछे आये बैकी सुखार। यहां प्रिलकर सभी वन के फल फूल मेवे आरोगते ही, खुब खुशालियां भी इस लिला में सनगर, कैसे धाल के धाल सजाके ला रही ही, उनकी संदर्दार। नित्य प्रती आनन विलास होता है और इसके पास सब सख्या सुख्वाल में बैठ जाती है। इत हुई पोफ़र एक राज सुख्वाल चलावे चित चाहत, घरो आये सुख्वाल सारे राज शामाजी पाँची पन पधारी। राद्वी का एक पहर वेतीत हो जाता है सख्या अपनी इच्छा अनुसार सुख्वाल चलाती है निर्जाम की ओर और सुख्वालों से रग महल में लोट आती हैं। तद पत्षाश चिराज शामडी पाँची पून में पधाते हैं। कैसे जो अर्शी मिलावा रंग महल की ओर लोट आती हैं। तो जमीन की परशुपक्षी जमीन से आस्मन के आस्मान में पाते बाजाते बाजद्र बजाते शड़ी खुमावते फूल खुमावते चले आते हैं। कभी चाननी चोप में आके उतरना और कभी पाँची पून के छज्जु पही उतरना। सुपबालों से उतरना सुपबाल अपनी पूम पढारते हैं। श्री राश्यमाजी, विश्ण पक्ष के दिनों में पहले रसुई की हवेली में आरोगने की दिला करके पाँचीदों आते हैं। और सुकल पक्ष में सीधा पाँचीदों पढारते हैं। पंद्रा दिन खेले बन, पंद्रा दिन सुक भवन। इत कहूं भवन को सुक जो श्री धनीजी करियो आग मौँँ। सखिया शुकल पक्ष में पंदा दिन बन में किरा करती हैं। और पिशन पक्ष के पंदा दिनों में रंग महल में आनन बिहार करती हैं। अब मैं रंग भवन के उन्स सुक पर वर्णन करते हूं। स्वयम सद्गुरु धनेशी क्ली चंची ने अपने मुखार बें सीक्या है। आप शेन नहुमतीजी संदर साची को पर्मा रही है। सुकल पक्ष की पंदा दिनों में वन में ही नित्य वन में ही आरुगने के लेला। क्रिशन पक्ष में। पहले चोरस अविली रसुई की हविले के उन्चा भुत्रे पर एक साथ मिलावा रूपता है। पिर चोती भूँ निरत की हविली में एक पहंदती लीला और उसके बाद पांची बन पधाते हैं। अब आगी वर्णन कह रहे हैं कि करेंगी श्री रंग महल का जो श्री देवचंची ने अपने श्री मुख से बताएं। पंद्रा दिन खेले बन, पंद्रा दिन सुख भवन, अब कहुं भवन को सुख जो श्री धनीची कहयो आप श्री हो। बोलो श्री क्रामनात प्याड़े कीचे। इस सत्वरी महाराज कीचे।